तो अगला जो आपका एग्जाम है वो है ias का प्रीलिम्स एग्जाम 2023 का, और सबसे बड़ी संख्या में छात्र इसमें बैठते हैं। सबसे महत्वपूर्ण परीक्षाओं में से एक है। परीक्षा के अब ज्यादा दिन नहीं बचे हैं और ऐसे में लास्ट 10 दिनों में मैं आप सभी का संपूर्ण रिवीजन करवाने आ रहा हूं। ठीक है, पूरा कंप्लीट रिवीजन कराऊंगा। जितने भी एग्जाम ओरिएंटेड सब्जेक्ट है इनको लेकर के पर डे के हिसाब से आपको एक टारगेट दूंगा और ये सारे टारगेट azad ias academy के हमारे प्लेटफॉर्म पे मिलेंगे। अब देखिए यहां पर जो टारगेट मैं दूंगा, यहां पे आप लोगों को सेल्फ ही खुद से ही चीजों को करना है, बट मैं आपको बताऊंगा रिसोर्सेज और शाम को एक लाइव सेशन लेकर के आऊंगा महारिवीजन का। ठीक है, तो एक लाइव सेशन रहेगा और लाइव सेशन के साथ साथ आपका एक कंप्लीट जो है, अ, जो है एक टारगेट रहेगा आपका कि आपको आज ये पढ़ना है। अब जो ias की प्रवृत्ति है, सबसे पहली चीज क्या होती है, एग्जाम के स्तर की तैयारी करना। यूपी पीसीएस में मैंने आपके एग्जाम के स्तर को मैंने मेंटेन किया है। अब जीएस बहुत बड़ा है, है ना। अब जीएस से क्वेश्चन आते हैं पूरा का पूरा पेपर वन, इसमें भी जीएस है, वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग भी है। लेकिन जो जीएस पूछा जाता है ज्यादातर यूपीएससी की जो प्रवृत्ति है कि जो जनरल स्टडी के प्रश्न आते हैं वो करंट से जोड़ करके पूछे जाते हैं। किससे पूछे जाते हैं? करंट अफेयर से जोड़ करके पूछे जाते हैं। यानी कि यूपीएससी में करंट अफेयर्स का एक बड़ा रोल है, मतलब कि हाल फिलहाल में जो चीजें चर्चाएं में होंगी उनसे जो है जोड़ करके क्वेश्चन पूछेगा। तो ऐसे में मैं आप सभी को जो टारगेट करवाऊंगा कि भाई आपको पढ़ना क्या है, तो करंट टू जीएस में आप जाएं, ऐसा कुछ आपके लिए मैं टारगेट देने वाला हूं। ठीक है, तो देखिए इसमें होने क्या वाला है, एक तो लाइव सेशन हमारा होगा। लाइव सेशन, लाइव सेशन कहां पे होगा? एग्जाम इंडिया का यूट्यूब चैनल है वहां पर होगा ये। ठीक है, जो हमारी ब्रह्मास्त्र सीरीज है उसी को, उसी में हम अब आने वाले 10 दिन जो है यूपीएससी के लिए ओरिएंटेड रहेंगे। बाकी मैं आपको पीटी 365 जो आपकी है, पीटी 365, ये विजन ias की आती है, मैगजीन है, करंट अफेयर्स की है, बेस्ट मैगजीन है। इस मैगजीन का पर डे के हिसाब से एक टारगेट दूंगा ताकि आप आने वाले 10 दिनों में इसके जितने भी वॉल्यूम हैं उन्हें पढ़ पाएं। बहुत फास्ट पढ़ना है, रैपिड पढ़ना है, क्विक रिवीजन करना है और इससे आपका पूरा करंट अफेयर्स कवर हो जाएगा। पर डे के हिसाब से आपको मुझे 10 से 12 घंटे देने होंगे और आपकी तैयारी में ये चार चांद लगा देगा। तो अब आप सभी की तैयारी स्टार्ट हो रही है और ias Prelims एग्जाम को लेकर के जो भी बच्चे, देखो सभी लोग इसमें पार्टिसिपेट करो तो ज्यादा बेहतर होगा। यदि आप सभी लोग पार्टिसिपेट करोगे तो आप सभी की, जैसे कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो अगले साल तैयारी कर रहे होंगे, 24 के लिए एग्जाम दे रहे होंगे, मैं चाहता हूं कि आप भी पार्टिसिपेट करो। 23 वाले तो करें ही करें, आप लोगों के लिए तो इंपॉर्टेंट है ये। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि देखिएगा आपकी तैयारी कितनी बूस्ट हो जाएगी इस टाइम पीरियड पे।
तो एक बार मुझे जरूर बताएं कि आप में से कितने लोग ias का एग्जाम देने जा रहे हैं और ias का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप लोग एक बार भरोसा करके देखिए, आपका करंट अफेयर से एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। क्योंकि करंट अफेयर से जोड़ करके ही जीएस आता है, इसलिए आपको इसमें कोई चिंता नहीं करनी है। बाकी देखो, जीएस के लिए मैंने बहुत सफिशिएंट काम कराया है आपका, चाहे Polity हो, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे वो हिस्ट्री हो, चाहे इकोनॉमी हो, सबके लिए काम करवाया है। तो उन सभी से जो प्रश्न आएंगे वो जीएस वाली वीडियो जो है हमारी इंटायर वीडियो, मास्टर वीडियो, वहां से कवर हो जाएगा। बट करंट टू जीएस चूंकि यहाँ पे आता है, करंट से ही जीएस को जोड़ करके पूछता है, तो करंट के लिए मैं आपको बेस्ट सोर्स जो आपका है PT365 उसका रिवीजन कराने जा रहा हूं। और शाम को जो हम लाइव सेशन रखेंगे उसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपको डिस्कस कराएंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक उस सब्जेक्ट को लेकर के मैं आपके चर्चा करूंगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। 15 मई से ये पूरा का पूरा टारगेट प्रारंभ हो रहा है, 25 मई को कंप्लीट हो जाएगा, 28 मई को आपका एग्जाम रहेगा और ये मोस्ट रिलेवेंट रिसोर्सेज रहेंगे जिनसे मैं आपका टारगेट दूंगा। ठीक है, क्लियर है? तो सभी लोग पूरी तरीके से कमर कस लें और इस तैयारी के लिए अपने आप को पूरी तरीके से तैयार कर लें। ठीक है, तो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट तैयारी के तौर पे आप देख सकते हैं। अब चलिए मैं आपको अब पहले दिन का टारगेट दे रहा हूं। संपूर्ण महारिवीजन के अंतर्गत IAS exam, Prelims exam के लिए पहले दिन के टारगेट के साथ हम चलेंगे। इसके लिए सबसे पहली बात, आपको कुछ कार्य करने पड़ेंगे। पहला काम क्या करना है, आपको एक टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाना है। टेलीग्राम ग्रुप इसका ias का अलग बना हुआ है, महारिवीजन एक टेलीग्राम ग्रुप बनाया है मैंने। इस टेलीग्राम ग्रुप में वैसे भी पहले से काफी बच्चे जुड़े हुए हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक azad ias academy के टेलीग्राम चैनल पे मैंने डाल दी है। टेलीग्राम ग्रुप है इसका लक्ष्य, अ, महारिवीजन 2023 करके टेलीग्राम का, अ, जो ग्रुप है उसकी नेमिंग है। मैं आपको एक बार दिखा देता हूं, इसमें जरूर जुड़ जाइए। यहीं पर मैं आपको जो टारगेट दूंगा उससे जुड़ा हुआ कंटेंट यहां पे आपको भेजूंगा। ठीक है, यदि मैं आपको कोई पीडीएफ देनी है, है ना, कोई भी बुक दे, कुछ भी देना है तो आपको टेलीग्राम ग्रुप पे आपको उपलब्ध होगी और जो वीडियोज आने हैं वो सारे के सारे यहां पर उपलब्ध होंगे, उनको आप देखेंगे। ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं आपको कंटेंट दिया जाएगा, जितना एग्जाम ओरिएंटेड है वो सारा कंटेंट आपको मिलेगा। तो आपको एक टेलीग्राम और एक आपकी यहाँ पे playlist भी azad ias academy के यूट्यूब चैनल पे मैं बना दूंगा। देखिए टेलीग्राम ग्रुप मैंने ये लिंक भेज दी है, azad ias academy का टेलीग्राम चैनल पे सभी लोग जरूर जुड़ के रहें। उसमें आपकी ग्रुप की लिंक आ चुकी है। व्यू ग्रुप पे जाएंगे तो जैसे ही ग्रुप पे जाएंगे, महारिवीजन ias 2023 के नाम से ग्रुप बना हुआ है आपका, उस ग्रुप में आपको जुड़ जाना है। ठीक है, और उसी ग्रुप में आपका सारा कुछ आएगा, उसी में आपके वीडियोज आएंगे, उसी में आपको जो मैं टारगेट दूंगा वो सारा कुछ आएंगे। पहली शर्त तो आप लोगों की ये है। दूसरा, Azad IAS academy का जो आपका यूट्यूब चैनल है, ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है, हमारा सबसे महत्वपूर्ण यूट्यूब चैनल है, उस यूट्यूब चैनल पे आप लोगों को एक playlist में बना दूंगा। वहां पे सारे टारगेट में आपको सारे वीडियोस, सारी चीजें आप लोगों के लिए जोड़ता रहूंगा। कुछ एडिशनल वीडियोज वहां पर आपको उपलब्ध कराए जाएंगे जहां से क्वेश्चन आते हैं, जैसे वर्ल्ड ज्योग्राफी से क्वेश्चन बहुत सारे यूपीपीसीएस में पूछता है, इंडियन ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन पूछता है, तो बहुत सेलेक्टिव सेलेक्टिव टॉपिक भी मैं आपके एड ऑन करता जाऊंगा। करंट अफेयर्स आपकी पूरी हमने अभी करवाई है, वहां पे राविन सर ने PT four, PT four five करके, पीटी फोर फाइव मतलब 45 दिन में पीटी को पूरा कवर कराने को लेकर एक करंट अफेयर्स की पूरी सीरीज चली थी, तो वो सीरीज भी वहां पर पूरी मैंने अपडेट करा दी है। उसमें दो दो तीन तीन वीडियो सब्जेक्ट वाइज पड़े हुए हैं करंट के, वो सारे वीडियोस भी आपको वहां पर देखना होगा। वहां पे वीडियोस कुछ लगा भी दिए हैं। तो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं सेशन को और इसके तहत आपको चीजों को देखना है। मैंने बता दिया दो चीजें आपको करनी है। एक तो टेलीग्राम चैनल आपको जरूर ज्वाइन कर लेना है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना है, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना है, वहीं पर वीडियोस आएंगे, उन वीडियोस को जरूर देखना है और साथ में आपको जो मैं बताऊं, ठीक है, क्लियर है, स्पष्ट है सभी को। तो चलिए अब आपको मैं लेकर के चल रहा हूं upsc के पहले दिन के टारगेट में। ias का पहले दिन का टारगेट जो आपका है, पहले दिन के टारगेट में आपको जो सब्जेक्ट मैंने लिया है भारतीय राजव्यवस्था और शासन व्यवस्था का लिया है, इंडियन Polity एंड Governance का टॉपिक है आपका। और इसके लिए सबसे पहले ग्रुप में आपको आएगा एक तो पीटी 360, ये मैं आपको भेज दूंगा, 365 ये आपकी विजन की मैगजीन है, ठीक है, विजन ias की मैगजीन है, ये आपको मैं भेज दूंगा ग्रुप में आपके। ये मैगजीन आप लोग जरूर से जरूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और इस मैगजीन में लगभग 86 पेज हैं अभी, और इसमें जो है आपको सारी चीजें मिल जाएंगी, ठीक है। और इसके अलावा Polity के दो वीडियो करंट अफेयर्स के आपके रहेंगे, Polity के दो वीडियो आपके करंट अफेयर्स के आपको पढ़ना है, ठीक है। ये पूरी मैगजीन पढ़ना है, 86 पेज की है। अब देखो एक दिन में आप लोगों को बहुत फास्ट रैपिड रिवीजन करना है, ठीक है, फास्ट फास्ट एक एक बार देखना है। जितना 10 दिन में है ऐसा तो हो नहीं सकता कि आप उसी चीज को, हमें फास्ट ट्रैक पढ़ना है, बहुत ज्यादा चीजों को लेकर खींचना नहीं है। एक बार हेडिंग पढ़िए, उसके बारे में जानकारी लीजिए, आगे बढ़ जाइए, क्योंकि करंट टू जीएस इस मैगजीन में भी जोड़ा गया है, ठीक है। तो आपको इसकी जो Polity वाली है पीटी 365 भारतीय राजव्यवस्था एवं शासन व्यवस्था, इसको ही टारगेट करना है, इसको ही कंप्लीट करना आपको पूरी, ठीक है। तो ये मैं आप लोगों के ग्रुप में भेज दूंगा और ये आपको पहले दिन के टारगेट में करना है, यानी आज के टारगेट में अब आपको लग जाना है और लग करके पूरा करना है इसको, ठीक है। तो ये जितना कुछ भी होगा ias वाले बैच में आप सभी को ये पूरा महारिवीजन कराया जाएगा ग्रुप में। वहां पे आप लोग कम्युनिकेट भी कर सकते हैं, किसी को कोई भी दिक्कत आती है, समस्या आती है तो मैं आपके साथ हर टाइम उपलब्ध रहूंगा। कोई भी आपको समस्या नहीं लेनी है, मैं आपके लिए हर समय हूं और आपको किसी भी तरीके की मेरे रहते हुए समस्या नहीं आएगी। आपके एग्जाम तक, एग्जाम के दिन तक आपके साथ खड़ा रहूंगा, ठीक है। तो यहां पर एक बार मैं आपको दिखा देता हूं, ये मैगजीन है और इस मैगजीन को ही अब आपको पढ़ना चालू करना है। लास्ट मोमेंट के लिए सबसे बेस्ट कंटेंट मैं आपको बता रहा हूं, ये आपकी है, ये मैगजीन मैं आपको उपलब्ध कराए दे रहा हूं, ठीक है। ये आपकी PT 365 करके बहुत अच्छी सीरीज है और इसमें पूरा अप्रैल 2022 से लेकर दिसंबर 2022 तक का अपडेटेड है। बाकी इसकी आगे भी श्रृंखला आएगी जिसमें पूरा आगे का करंट भी, ये मई तक में एग्जाम है तो मई तक का करंट आपको मिलेगा, उसके लिए निश्चिंत रहो, वो आपको अवेलेबल हो जाएगा एग्जाम से पहले पहले, वो सब टारगेट में मैं कवर करा दूंगा। तो इसमें जो टॉपिक दिए गए, एक तो संविधान से जुड़े हुए मुद्दे जितने भी करंट के आए हैं और जीएस से, बाकी संसद, राज्य विधानमंडल, स्थानीय सरकार, कार्यप्रणाली से बहुत सारे टॉपिक आपके जुड़ते हैं। इसके बाद आपके केंद्र राज्य संबंध से जो टॉपिक जुड़ते हैं, न्यायपालिका से जुड़ते हैं, चुनाव से जुड़ते हैं, महत्वपूर्ण विधान और विधेयक से जुड़ते हैं, सुर्खियों में रहे संवैधानिक और संविधिक या कार्यकारी निकाय हैं या Governance और अभिशासन से जुड़े हुए पहलू हैं, ऐसे करके कैटेगरी वाइज विद इन्फोग्राफिक पूरा कंटेंट इस मैगजीन में आपको मिलेगा। तो ये आपको मैगजीन कंप्लीट करनी है, ठीक है। और ये मैं आपको सारा कुछ उपलब्ध करा दूंगा आपके ग्रुप में, ठीक। आप लोग को ग्रुप देख लेना है। और बाकी महारिवीजन की जो playlist है वहां पे भारतीय राजव्यवस्था के दो वीडियो मैं आपके वो और आपके टेलीग्राम ग्रुप में दोनों जगह पे भेज दूंगा। इत्मीनान से उनको कंप्लीट करना है, इसको कंप्लीट करना है, बहुत बढ़िया से आपका सारा का सारा होता चला जाएगा। तो azad ias academy का यूट्यूब चैनल आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल है, इससे जुड़िए और यहाँ पर आपको वीडियो, टारगेट वीडियो अवेलेबल रहेंगे और पूरी की पूरी क्लासेस अवेलेबल रहेंगी, ठीक है। तो ये रहा मेरे द्वारा किया जा रहा आपके लिए ias के लिए महारिवीजन का प्रयास। जितना आपको बताता जाऊं उतना आप करते जाना। एग्जाम के टाइम पे आप बहुत बहुत बेहतरीन परफॉर्म करेंगे, ये मैं गारंटी देता हूं। जैसे यूपीपीसीएस में हुआ है, बेस्ट परफॉर्मेंस हुई है बच्चों की, वही परफॉर्मेंस आपकी यहां पर भी देखने को मिलेगी, ये बिल्कुल निश्चिंत रहना है, ठीक है। चलिए।